Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं मनोज शर्मा और आज की क्लास में हम करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर ACCOUNTING RATIO आगे कंटिन्यू, जिसको हम T.S.GREWAL टेक्स्ट बुक से कर रहे हैं। अब तक इसके वन टू थर्टी थ्री क्वेश्चन हो चुके, आज थर्टी फोर क्वेश्चन से स्टार्टिंग करते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ध्यान से करेंगे इसको। मैं क्वेश्चन रीड करता हूं, आप देखिए। लिखा हुआ है Total Assets आपको दे रखी है इलेवन लाख रुपी, Fixed Assets आपको दे रखी है फाइव लाख रुपी और एक नया पॉइंट आ गया Capital Employed, वो दे रखा है आपको टेन लाख रुपी। आगे बता रखा है there were no long term investment, हमारे पास कोई Long-term Investment नहीं है, यानी कि non current investment. Calculate Current Ratio, हमें Current Ratio फाइंड आउट करना है। अब कैसे करते हैं जरा वो देखते हैं। ना तो Current Assets पता और ना ही Current लाइबिलिटी पता, किस तरीके से करा जाएगा देखो। सबसे पहले बैलेंस शीट को समझ लो, कभी दिक्कत नहीं होगी आपको, याद रख लो। बहुत सारी आइटम यहीं से निकाल लाएंगे। जैसे क्वेश्चन में Capital Employed आ गया, Capital Employed पहले समझ लो किसको बोलते हैं, share holder fund plus non current liability, यानी कि जो हमारा फंड है, बोरोइंग फंड दो तरीके से होता है। एक तो हम ओनर से करते हैं जिसको बोलते हैं शेयर होल्डर फंड, एक हम आउटसाइड करते हैं जिसको बोलते हैं नॉन Current लाइबिलिटी, जैसे बैंक लोन लेना, डिबेंचर इशू करना। इन दोनों को ऐड कर दें तो क्या बनता है वो Capital Employed. अब ये Capital Employed निकालने के बहुत सारे फार्मूले हैं, तो आपको वो लर्न करने की जरूरत नहीं, बैलेंस शीट से बना लाओ। तीन आइटम इधर लिखते हैं लाइबिलिटी साइड में, share holder fund, non current liability और प्लस Current लाइबिलिटी, और तीन ही आइटम असेट साइड लिखते हैं, non current assets plus non current investment plus current assets. कर दे तीनों का ऐड, उधर Total Assets बन गई और ये टोटल लाइबिलिटी ये तो इक्वल आएगी दोनों, क्योंकि बैलेंस शीट मैच करती है। अब मैंने आपको बताया Capital Employed निकालने के कई तरीके हैं, जरूरी नहीं कि इसी तरीके से निकालो। एक और तरीके से देखो, अब निकल गया। लेट करो अब आपको क्वेश्चन में Total Assets दे दे, यानी कि ये दे दे, हमें ये दोनों का सम चाहिए और हमें Current लाइबिलिटी दे दे, तो निकल गया, यानी Total Assets में से Current लाइबिलिटी माइनस कर दो तब भी निकल गया। दूसरे तरीके से देखो, असेट्स अप्रोच से जैसे हम बोलते हैं, भाई फिक्स असेट लो, प्लस करो उसमें non current investment plus current assets minus current liability, तब भी यहां पहुंच गए। तो किसी भी वे में आप निकाल सकते हो। अब इस क्वेश्चन में देखो आपको Total Assets दे रखी है कितनी, इलेवन लाख रुपी, Fixed Assets दे रखी है आपको फाइव लाख रुपी और Capital Employed दे रखा है टेन लाख रुपी। हमें ये दोनों चीजें निकालनी है, कैसे निकलेंगी जरा देखते जाओ। देखो जब आपको Total Assets दे दे और Capital Employed दे दे, Total Assets किसको है, ये दे रखी है Total Assets इलेवन लाख रुपी दे रखी है, और आपको जो है Capital Employed दे रखा है, कितना दे रखा है, टेन लाख रुपी। तो क्या Current लाइबिलिटी नहीं आ गई? आ गई। मैंने आपको अभी बताया Total Assets में से यदि ये दोनों दे रखे हैं तो Total Assets में से माइनस करो तो ये क्या चीज आ जाएगी आपकी, Current लाइबिलिटी। क्यों आ जाएगी? क्योंकि Total Assets किसके इक्वल बनेगी, टोटल लाइबिलिटी के। बैलेंस शीट के तो सम दोनों बराबर मैच करते हैं, तो नि-, निकालते जाओ। यहाँ देखो Current Assets निकाल लाओ, क्योंकि Total Assets आपको दे रखी है इलेवन लाख रुपी और Fixed Assets भी दे रखी है फाइव लाख रुपी। देखो Current Assets तो आ गई, ये चीज वो जीरो बता रहा है। पहले लिख लो आप Total Assets किसके इक्वल है, लिख लो ये रहा हर स्टेप बैलेंस शीट को ध्यान रखो, सारे फार्मूले बनते चले जाएंगे, क्योंकि जो Capital Employed है बहुत यूज होगा। दो तो नए फार्मूले ऐड हुए हैं, उनमें भी Capital Employed यूज है। हमारे एक और है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, उसमें भी Capital Employed यूज है। और ये Capital Employed कई तरीके से निकलता है, लेकिन आपको रटने की जरूरत नहीं, कॉन्सेप्ट समझनी है। Capital Employed बेसिकली आपको क्या बताया, बोरोइंग फंड है जो हम ओनर से लेंगे और आउटसाइड से लेंगे। आप पहले Total Assets लिखो, किसके बराबर बताइए आपको, fix asset plus non current investment, यही तो है तीन चीज आप याद करो, और प्लस Current Assets. जो जो चीज दे रखी है पुट करते जाओ। Total Assets क्वेश्चन में चेक करो, इलेवन लाख रुपी दे रखी है, लिख दो total assets. Fix assets five lakh rupee दे रखी है, लिख दो। नॉन Current Assets जीरो दे रखी है, लिख दो। तो क्या Current Assets नहीं आ गई, क्योंकि नॉन Current इन्वेस्टमेंट तो यही बताई रखी है कि जीरो है, Current Assets नहीं आ गई। भाई यही तो बैलेंस शीट लिखी मैंने फार्मूले के अंदर, फार्मूला पुट करते जाओ अपने आप निकलता जाएगा। अब इसको इधर ले जाओ तो Current Assets आ गई। Current Assets आपकी कितनी आ गई लिख लो, कितनी आ गई Current असेट, इलेवन लाख रुपी लिखो, माइनस करो फाइव लाख रुपी। जब ये इक्वल टू के अपोजिट जाएगा तो माइनस का साइन हो जाएगा, ध्यान रख लेना। कितना आ गया, सिक्स लाख रुपी आपकी एक चीज तो आ गई, क्या आ गई नोट करो, Current Assets आ गई ये। अब हमें Current लाइबिलिटी निकालनी है, वो कैसे निकलती है देखो, वो फार्मूले से ही बनानी है, ध्यान रख लो। मैं फार्मूले आपको मग अपनी कराऊंगा, अपने आप जनरेट करोगे आप। इन दोनों का सम अभी क्या बताया, Capital Employed, ये देखो ये मैंने लिख दिया। अच्छा, जब हमें ये दो पता है तो क्या तीसरी नहीं पता चल जाएगी? पता चल गई। क्यों पता चल गई? क्योंकि टोटल लाइबिलिटी दे नहीं रखी, लेकिन Total Assets गिवन है क्वेश्चन में, और Total Assets किसके इक्वल होंगी हमेशा, टोटल लाइबिलिटी के। तो ये फार्मूला क्या बन गया आपका, अपने आप जनरेट कर लो फार्मूला, ये बन गया आपका Total Assets, यानी कि Total Assets किसके इक्वल है, ये रही, जिसको हम Total Assets बोल रहे हैं, ध्यान रख लेना वही टोटल लाइबिलिटी आएगी। ब्रैकेट में इसी को लिख लो टोटल लाइबिलिटी, क्योंकि दोनों ही एक निकलेंगी, ध्यान रख लो। इसके बराबर बनती है टोटल लाइबिलिटी। ये देखो इन तीन के, ये दो तो दे रखी है हमें Capital Employed टेन लाख रुपी, इन दोनों को मिला दें तो Capital Employed बन गया, लिख लो। इसी बैलेंस शीट से ही बनते जा रहे हैं, देखते जाओ आप। और प्लस करो या Current लाइबिलिटी ये निकल गई हमारी। करते जाओ जो जो चीज दे रखी है, Total Assets दे रखी है इलेवन लाख रुपी, ये लिखी है अभी हमने, और ये किसके इक्वल बैठेगी, जब Total Assets इलेवन है तो टोटल लाइबिलिटी भी कितनी आएंगी, इक्वल आएंगी इलेवन लाख ही। लिख दो यहाँ पर इलेवन लाख रुपी, ये तो ये रहा। और Capital Employed आपको टेन लाख रुपी दे रखा है, नोट कर लो अच्छी तरह से, और Current लाइबिलिटी दे नहीं रखी, तो निकल गई हमारी Current लाइबिलिटी। देखो इसको इधर ले जाओगे तो वन माइनस हो जाएगा ये, तो Current लाइबिलिटी आपकी आ गई इलेवन लाख माइनस टेन लाख। बहुत ध्यान से समझते जाओ, कभी गलती नहीं हो रही। ये क्या चीज आ गई मेरी Current लाइबिलिटी। अब इसको फार्मूले में पुट कर दो भाई, दोनों ही चीज तो पता चल गई, Current Assets भी और Current लाइबिलिटी भी। लिख दो अब यहाँ पर, ये कितना आ रहा है आपका सिक्स लाख रुपी, लिखो सिक्स लाख।
ये कितना आ रहा है, वन लाख रुपी, लिख दो वन लाख। आ गया सिक्स इज टू वन। भाई यही तो फाइंड आउट करना था हमें, यही हमारा आंसर है, नोट कर लो ये रहा। क्लियर है, ध्यान रख लो बैलेंस शीट में तीन आइटम इधर है और तीन ही उधर है, ये याद रख लो। और बहुत आसान है याद करनी भी। शेयर होल्डर फंड ये बैलेंस शीट में भी पड़ा हुआ है कंपनी की हमने। उसके बाद नॉन Current लाइबिलिटी, फिर Current लाइबिलिटी, असेट साइड चले जाओ नॉन Current Assets प्लस जो है non current investment plus current assets, इन्हीं से Capital Employed बनता है और इन दोनों का सम Capital Employed है, ये याद रख लो। किसी भी फार्मूले से जैसे आपको दे रखा हो अपने आप फार्मूले जनरेट करो, इसको दिमाग में याद रख लो, क्यों अभी आगे भी यूज होगा ये। अब एक और क्वेश्चन करते हैं थर्टी फाइव, मैं रीड करता हूं, आप देखिए लिखा है Capital Employed rupee twenty lakh, fix asset rupee fourteen lakh, current liability दे रखी है टू लाख। कहता है there are no long term investment, long term investment नहीं है, और कैलकुलेट Current Ratio, हमें Current Ratio फाइंड आउट करना है। कैसे फाइंड आउट करते हैं देखो, देखो बैलेंस शीट याद रख लो, कभी गलती नहीं होगी, ध्यान रख लेना। Current Ratio के लिए हमें क्या चीज की जरूरत है, Current Assets और Current लाइबिलिटी। Current लाइबिलिटी तो क्वेश्चन में गिवन है टू लाख, हमें क्या फाइंड आउट करनी है, बस Current Assets. कैसे निकाल सकते हैं, हम ये चेक करते हैं हमें क्या क्या चीज गिवन है। देखो हमें लाइबिलिटी साइड की आइटम गिवन है या असेट साइड की, ये चेक करना होगा। Capital Employed आपको दे रखा है, उसके बाद Fixed Asset आपको दे रखी है, यानी कि ये दे रखी है Fixed Asset, और ये जीरो दे रखी है, ये नहीं दे रखी है और ये नहीं, तो यानी कि असेट साइड से तो निकलेगा नहीं। Capital Employed क्या चीज बताई थी आपको अभी, ये दोनों शेयर होल्डर फंड और नॉन Current लाइबिलिटी, इसको Capital Employed बोलते हैं। और आपको Current लाइबिलिटी भी दे रखी है, तो टोटल लाइबिलिटी आपके पास आ गई, और टोटल लाइबिलिटी किसके इक्वल बैठेगी, Total Assets. तो यहां लिख लो टोटल लाइबिलिटी, पहले लिख लो कितनी आ रही है, आप बैलेंस शीट से बनाए जाओ, किसके बराबर आएगी, Capital Employed. इन दोनों को बोले तो क्या बोलते हैं, Capital Employed. ये लिख रखा है, ये देखो ये रहा, लिख दो Capital Employed और प्लस कर दो यहां पर Current लाइबिलिटी। चलो जी कैसे बनती है देखो, टोटल लाइबिलिटी किसके इक्वल होगी ये भी याद रख लेना, Total Assets के ध्यान रख लो। हमें Total Assets पता चल जाएगी तो हमारी Current Assets आ गई। क्यों आ गई, क्योंकि यदि ये पता चल जाए, ये क्वेश्चन मार्क है, ये जीरो दे रखा है और आपको नॉन Current Assets दे रखी है जिसको Fixed Assets बोलते हैं। तो यहां से पहले ये निकाल लाओ कि Total Assets कितनी आई। Capital Employed क्वेश्चन में गिवन है, देखो ये रहा ट्वेंटी लाख, लिख दो ट्वेंटी लाख। उसके बाद फिर आपको Current लाइबिलिटी भी गिवन है टू लाख रुपी, लिख लो टू लाख। आपकी Total Assets कितनी आ गई, ट्वेंटी टू लाख, जिसको टोटल लाइबिलिटी भी बोल सकते हैं, ध्यान रख लो। यानी कि मेरी Total Assets आ गई कितनी, ट्वेंटी टू लाख। अब हमारा वर्क हो गया। हमें यदि Total Assets किसके इक्वल बनती है, इन तीनों असेट्स को ऐड कर दे तो बनती है, लिख लो Total Assets. ये तो निकल गई हमारी ट्वेंटी टू लाख। फार्मूला लिखो तो अपने आप बनाओ फार्मूला।
Total assets is equal to fix asset plus non current investment plus current assets. आ गई Current Assets, देख लो यही बैलेंस शीट ही तो है, तीन आइटम जो लिखी उसी के बराबर आएगी Total Assets. ये हम निकाल रहे हैं ट्वेंटी टू लाख, पुट कर दो यार ट्वेंटी टू लाख Total Assets तो, और Fixed Assets आपको क्वेश्चन में दे रखी है फोर्टीन लाख, लिखो फोर्टीन लाख, और ये दे रखी है जीरो, क्लियर लिखा है Long-term Investment जीरो है, और Current Assets कितनी है पता ही नहीं, निकल गई हमारी Current Assets. अब कैसे निकल गई, इसको उधर ले जाएं तो माइनस का साइन होगा तो Current Assets आ गई, लिख दो Current Assets twenty two lakh minus करो फोर्टीन लाख, कितनी आ गई आप चेक कर रहे हो तो एट लाख रुपी आ गई। ये क्या चीज आ गई मेरी, Current Assets आ गई। और Current लाइबिलिटी तो क्वेश्चन में गिवन ही थी टू लाख, हमें यही तो चाहिए थी, तो यहाँ पुट कर दो। अब कितना कितना आ गया भाई, ये तो एट लाख आ गई, लिख दो एट लाख और डिवाइड करो इसको टू लाख से, कितना बन गया फोर इज टू वन, ये आपका आंसर आ गया। क्लियर हो गया? ये था ये क्वेश्चन। बहुत ध्यान रख लो, बस बैलेंस शीट याद रखो, अपने आप फार्मूले बनाते चले जाओगे, याद रख लो, कभी गलती नहीं होगी। अब एक और क्वेश्चन करते हैं थर्टी सिक्स। क्वेश्चन रीड करता हूं, आप देखिए लिखा है from the following calculate current ratio and quick ratio. Current ratio भी निकालना और क्विक रेशियो भी। Quick ratio means liquid ratio. अच्छा, कुछ आपको डिटेल्स दे रखी है, जैसे टोटल डेट दे रखा है ट्वेल्व लाख, Total Assets दे रखी है, property plant and equipment, non current investment, loan and advances, long term borrowing, long term provision, inventory और प्रीपेड। ये आइटम दे रखी है, इनसे हमें Current असेट, Current Ratio और क्विक रेशियो निकालना है। कैसे निकलता है वो देखते हैं। देखो ना तो क्वेश्चन में आपको Current Assets पता, ना क्वेश्चन में Current लाइबिलिटी पता और ना ही क्विक असेट्स पता, एक एक करके निकाल लेंगे। क्वेश्चन में देखो क्या दे रखा है, Total Assets दे रखी है और आपको Fixed Assets भी दे रखी है और नॉन Current इन्वेस्टमेंट भी दे रखी है। तो Total Assets में से यदि हम इन दोनों को माइनस कर दें तो Current Assets आ जाएगी, क्योंकि Total Assets किसके इक्वल बनते हैं, इन तीनों के, और तीन में से दो फिगर दे रखे हैं तो इक्वेशन में निकल गई। यहां लिख लो फार्मूला, Current Assets कैसे निकल गई ये रही। Current Assets किसके इक्वल होगी, Total Assets जो क्वेश्चन में मेंशन है नोट कर लेना, और किसके बराबर आएगी, इसमें से क्या माइनस कर दो ये रहा टोटल में से नॉन Current Assets यानी कि जिसको Fixed Assets बोलते हैं, और साथ में माइनस करो नॉन Current इन्वेस्टमेंट, तो ये क्या चीज आ जाएगी, Current Assets आ गई। माइनस करते जाओ। देखो Current Assets के लिए ये रहा Total Assets आपको दे रखी है, क्या दे रखी है आपको सिक्सटीन लाख, लिख दो ये तो सिक्सटीन लाख दे रखी है। अच्छा Fixed Assets कैसे पता चली, नोट करो थोड़ा। प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट वो Fixed Assets है, माइनस होगी। नॉन Current इन्वेस्टमेंट दे रखी है वन लाख, वो माइनस होगी। लोन एंड एडवांसेज भी Fixed Asset है, माइनस करो। या लिख लो पहले क्या चीज दे रखी है सिक्स लाख रुपी, ये तो सिक्स लाख रुपी माइनस करो। ये क्या चीज है, ये प्लांट है, मैं लिख देता हूं छोटा सा आपको, उसके बाद फिर माइनस करो आगे, आगे नॉन Current इन्वेस्टमेंट दे रखी है वन लाख रुपी, माइनस करो वन लाख रुपी। ये क्या दे रखी है आपको, नॉन Current इन्वेस्टमेंट। और एक और दे रखा है वो भी माइनस करो, वो है लोन एंड एडवांसेज, कितना है वन लाख रुपी, ये रहा। और ये ब्रैकेट में लिख दो लोन एंड एडवांसेज। क्लियर है? तो ये अब आपकी Current Assets आ गई। चलो जी ये निकाल लाओ कितनी आ गई। ये देखो ये सिक्सटीन लाख है, ये सिक्स लाख माइनस का, वन लाख माइनस का, वन लाख माइनस का, टोटल हो गए एट लाख। सिक्सटीन में से एट लाख माइनस करो तो आपका कितना बन गया, सिक्सटीन लाख माइनस करो एट लाख करते हो तो एट लाख रुपी आ गई। ये क्या चीज आ गई, नोट कर लेना, ये मेरी Current Assets आ गई। ये तो एक चीज हमें पता चल गई, क्लियर है। अब चलते हैं Current लाइबिलिटी कैसे निकलती है, वो भी निकल गई। टोटल डेट दे रखे हैं, टोटल डेट किसको बोलते हैं, इन दोनों को ऐड करें तो टोटल डेट बोलते हैं। और यदि मान के चलो आपको लॉन्ग टर्म डेट पता हो, इन दोनों का सम क्या बनता है, टोटल डेट। डेट का खाली डेट है तो लॉन्ग टर्म, टोटल डेट है तो लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म यानी कि Current लाइबिलिटी भी इन्वॉल्व है। तो यदि आपको टोटल डेट पता है और ये पता है तो Current लाइबिलिटी आ गई। फॉर्मूला लिख दो Current लाइबिलिटी का, किसके बराबर होगी, टोटल डेट लिखो और क्या माइनस कर दो इसमें से, जो नॉन Current लाइबिलिटी आपको दे रखी है वो माइनस कर दो। ये ध्यान रख लो, ये जो टोटल डेट है ये हमेशा याद रख लो किस क्या चीज होते हैं, ये non current liability plus current liability दोनों का सम को क्या बोलते हैं, नॉन टोटल डेट। और टोटल में से यदि मैं नॉन Current को माइनस करूं तो Current लाइबिलिटी आ गई, ये निकल गई हमारी। टोटल डेट कितना दे रखा है नोट करो, टोटल डेट आपको दे रखे है ट्वेल्व लाख रुपी, लिख लो ट्वेल्व लाख रुपी। आप माइनस करो, नॉन Current लाइबिलिटी आपको ढूंढनी है। नॉन Current लाइबिलिटी कौन कौन सी है, जैसे लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स हो गए, डिवेंचर हो गए, बैंक लोन हो गए, लॉन्ग टर्म प्रोविजंस हो गए। क्वेश्चन में दो ही दे रखी है, लॉन्ग टर्म बोरोइंग है, लॉन्ग टर्म प्रोविजन है, दोनों को माइनस कर दो। ये रहा कितना है, एक तो फोर लाख रुपये है, ये माइनस करो, और ये क्या चीज है आपकी लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, ये मैंने लिख दी ऐसे, और माइनस करो फिर यहाँ पर आप लॉन्ग टर्म प्रोविजन, वो भी बाई चांस फोर लाख रुपये है, लिख लो वो भी ब्रैकेट में लिख देता हूँ लॉन्ग प्रोविजन। अब इसका टोटल कर लो भाई, ये तो ट्वेल्व लाख रुपी है और वो दोनों मिलाकर कितने बन गए, एट लाख रुपी। टोटल करोगे तो फोर लाख रुपी आपकी Current लाइबिलिटी भी आ गई। हमें क्या चीज की जरूरत थी, Current Assets और Current लाइबिलिटी दोनों मिल गई, तो ये तो मेरी Current लाइबिलिटी आ गई। पहले अब क्विक असेट्स भी निकाल लो, फिर दोनों पुट कर देंगे यहाँ। ये देखो क्विक असेट्स किसके इक्वल थी, याद करो थोड़ा सा। Current Assets में से दो असेट्स को माइनस करो, इन्वेंट्री और प्रीपेड दोनों दे रखी हैं, तो क्या चीज आ जाएगी, क्विक असेट्स लिख लो।
ये किसके बराबर बताइए आपको? Current Assets. क्विक असेट्स किसके बराबर है? Current Assets में से दो असेट्स याद रख लो, इन्वेंट्री और प्रीपेड एक्सपेंस। और प्रीपेड का कभी कभी नाम देगा एडवांस टैक्स, वो भी एक ही मीनिंग है। माइनस करो यहां से प्रीपेड एक्सपेंस और इन्वेंट्री। कितना कितना दे रखा है नोट करो। Current Assets तो अभी अभी आप निकालना एट लाख, पुट करो इसकी जगह ये रहा, ये तो एट लाख रुपी है, लिख दो ये। और माइनस करो प्रीपेड एक्सपेंस, देखो दे रखे हैं टेन थाउजेंड और इन्वेंट्री वन लाख नाइन्टी। प्रीपेड तो टेन थाउजेंड दे रखे हैं, इन्वेंट्री वन लाख नाइन्टी थाउजेंड लिख दो। करोगे तो ये टू लाख बन गया, एट में से टू करते हो तो सिक्स लाख रुपी आ गई। और ये सिक्स लाख रुपी आपकी क्या चीज़ आ गई नोट करो, ये मेरी क्विक असेट्स आ गई, लिख लो यहाँ क्विक असेट्स। अब हमें तीनों चीज़ पता चल गई, सारी चीज़ें पता चल गई, पुट कर दो आप यहाँ। ये देखो Current Assets तो कितनी आई है एट लाख, Current लायबिलिटी कितनी आई है फोर लाख, लिखो यहाँ पर, ये तो एट लाख हो गया। और ये डिवाइड करो इसको फोर लाख से, तो मेरा Current Ratio तो आ गया, कितना आ गया टू इज टू वन। ये तो एक आंसर आ गया हमारा, क्लियर है। ये लो दूसरा चेक करो, क्विक असेट्स कितनी है, देखो ये निकाली अभी क्विक असेट्स कितनी आई है सिक्स लाख, लिख लो सिक्स लाख यहाँ पर। और Current लायबिलिटी तो फोर लाख ही है, वो लिख दो फोर लाख, ये रहा। कितना बन गया one point five is to one, करोगे तो इसको सॉल्व कर लेना, क्लियर हो गया। ये ये था ये क्वेश्चन। अब एक और क्वेश्चन करते हैं थर्टी सेवन, और थर्टी सेवन में देखो मैं रीड करता हूं, आप देखिए लिखा है following is the balance sheet of Crescent Chemical Works Limited as at thirty first March two thousand twenty three. हमें बैलेंस शीट दे रखी है फुल फ्लैश, नीचे रिक्वायरमेंट है कंप्यूट Current Ratio और लिक्विड रेशियो, दोनों रेशियो निकालने हैं। अच्छा, जब आपको बैलेंस शीट दे रखी है तो आपके लिए बहुत आसान काम हो गया। देखो क्वेश्चन में ही चलो Current लायबिलिटी डायरेक्ट ही दे दी इसने, और Current Assets भी आपको मिल जाएंगी जब पूरी की पूरी फुल फ्लैश बैलेंस शीट हमारे पास होगी। तो Current Assets पता चल गई हमें, Current लायबिलिटी पता चल गई, क्विक असेट्स निकाल लेते हैं। देखो Current लायबिलिटी पहले लिख लो कितनी आई, या लिखो Current लायबिलिटी जितनी तीन आइटम दे रखी है, देखो Current लायबिलिटी में अच्छी तरह से देख लो कौन कौन सी दे रखी है, शॉर्ट टर्म बोरोइंग, उसके बाद ट्रेड पेबल, फिर शॉर्ट प्रोविजन फॉर टैक्स, तीनों को ऐड कर दो Current लायबिलिटी बन गई। लिख लो यहाँ Current लायबिलिटी कितनी कितनी दे रखी है नोट करो। ये तो आपको एक तो थ्री थाउजेंड दे रखी है, लिख लो थ्री थाउजेंड, प्लस करो इसके अंदर आप थर्टीन थाउजेंड ये रहा, और प्लस करो इसके अंदर आप फोर थाउजेंड, तीनों को ऐड करो तो क्या बन गई मेरी Current लायबिलिटी आ गई। ये कितनी बन गई चेक करोगे तो ट्वेंटी थाउजेंड। क्लियर हो गया, ये तो मेरे को मिल गई Current लायबिलिटी। अच्छा, आप Current Assets निकाल लाओ, फिर फार्मूले में पुट कर देंगे। Current Assets क्या है वो भी क्वेश्चन में क्लियर मेंशन है, नोट कर लो अच्छी तरह से। जब बैलेंस शीट आए तो बहुत आसान हो जाएंगे फार्मूले बनाने, क्यों ऑलरेडी गिवन है, हमें फाइंड आउट ही नहीं करनी। तीन आइटम दे रखी है Current Assets में, तीनों को ले लो। फिफ्टी थाउजेंड का स्टॉक है, डेटर थर्टी के और ट्वेंटी का कैश एंड कैश इक्विवेलेंट। लिखो फिफ्टी थाउजेंड दे रखा है, थर्टी थाउजेंड आपको दे रखा है और ट्वेंटी ट्वेंटी थाउजेंड टोटल करोगे तो वन लाख रुपी आ गई आपकी Current Assets. क्लियर हो गया, ये चेक कर लो।
अब हमें क्विक असेट्स चाहिए, क्योंकि फार्मूले में क्विक असेट्स भी चाहिए, यानी कि लिक्विड असेट्स चाहिए, तो लिक्विड असेट्स निकाल लो। ये रही लिक्विड असेट्स कैसे बताई थी आप थोड़ा याद करो। Current Assets माइनस करो इसमें से इन्वेंट्री और माइनस प्रीपेड एक्सपेंस। चलो जी, क्या क्या दे रखा है देखो, Current Assets आपको दे रखी है ये रही, अभी अभी निकाल ली वन लाख, पुट कर दो Current Assets. तो Current Assets में से दो असेट्स को माइनस करो, चेक करो इन्वेंट्री दे रखी है फिफ्टी थाउजेंड, इन्वेंट्री तो फिफ्टी है, प्रीपेड एक्सपेंस क्वेश्चन में मेंशन नहीं है तो जीरो हो गए, और निकालते हो तो कितना बन गया फिफ्टी थाउजेंड, आपकी लिक्विड असेट्स भी आ गई। नोट कर लो ये रही, तीनों चीजें ही तो पता चल गई अब हमें। भाई Current Assets चाहिए थी वो फाइंड आउट हो गई, लिक्विड असेट्स चाहिए थी वो फाइंड आउट हो गई, और Current लाइबिलिटी आ गई ट्वेंटी। अब फार्मूले में अप्लाई करो, फार्मूले में करते हैं तो देखो Current Assets तो वन लाख है, लिख दो वन लाख रुपी, और Current लाइबिलिटी अभी अभी आपने निकाली ट्वेंटी थाउजेंड, लिख दो। रेशियो क्या बन गया चेक करते हो तो फाइव इज टू वन आ गया, ये तो एक आंसर आ गया आपका, क्लियर है। ऐसे ही लिक्विड असेट्स की बात करो, लिक्विड कितनी निकालना है फिफ्टी थाउजेंड, पुट कर दो यहाँ पर फिफ्टी थाउजेंड और डिवाइड कर दो ट्वेंटी थाउजेंड, Current लाइबिलिटी तो ट्वेंटी ही है, कितना बन गया चेक करते हो तो two point five is to one आ गया, लिख दो ये, ये आंसर था इसका, क्लियर है। इजी है जब आपको बैलेंस शीट फुल फ्लैश आ जाए कंपनी की, क्यों उसमें डायरेक्ट Current Assets भी मिल जाएंगे और Current लाइबिलिटी भी, फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं। अब एक और क्वेश्चन करते हैं थर्टी एट, वहां से रेशियो चेंज हो रहा है, वो है debt equity ratio, solvency ratio शुरू हो रहा है। सॉल्वेंसी है, अभी जो हमने करे थे लिक्विडिटी रेशियो थे, इसमें दो थे, जो सॉल्वेंसी रेशियो करेंगे उसमें टोटल फाइव रेशियो करने हैं। पहला नंबर पे आ रहा है DEBT EQUITY RATIO, ये लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल पोजीशन को रिप्रेजेंट करता है कंपनी की, और जो अभी हमने करे Current Ratio और क्विक रेशियो यानी कि लिक्विड रेशियो, ये शॉर्ट टर्म फाइनेंशियल पोजीशन को शो करते हैं। तो अब करते हैं DEBT EQUITY RATIO thirty eight question से। मैं रीड करता हूं, आप देखिए, लिखा है Total Assets दे रखी है आपको two lakh sixty thousand, total debt दे रखे हैं आपको one lakh eighty thousand, current liability दे रखी है twenty thousand. Calculate debt to equity ratio, हमें debt to equity ratio find out करना है। कैसे करते हैं देखो, पहले तो DEBT EQUITY RATIO का फार्मूला देख लो क्या है, डेट अपॉन इक्विटी। लर्न करना भी आसान है ये वाला फार्मूला। नाम पे जाओ, डेट और इक्विटी दो वर्ड आ रहे हैं, पहले वाला पहले नंबर पे आएगा, दूसरे वाला जो है डिनोमिनेटर बन जाएगा इक्विटी, ऐसे भी याद हो जाएगा। अच्छा ये क्या है, हमारी जो है लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल पोजीशन को रिप्रेजेंट करती है, और इसके अंदर टोटल फाइव रेशियो रीड करेंगे हम। उसमें पहली आ रही है DEBT EQUITY RATIO। डेट का मतलब है लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, मैंने लिख भी दिया देखो ये रहा लॉन्ग टर्म लायबिलिटी, और इक्विटी का मतलब है शेयर होल्डर फंड। इसका लिंक अब बैलेंस शीट से बनेगा, बहुत ध्यान से करते जाओ। इसीलिए बैलेंस शीट की तीन आइटम इधर की याद कर लो, तीन उधर की, अपने आप सारे फार्मूले बनते चले जाएंगे।
हमें क्या चीज चाहिए? डेट यानी क्या लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी, हमें ये चीज चाहिए। ये क्वेश्चन में गिवन नहीं है, चेक करो है यानी टोटल डेट दे रखे हैं। टोटल डेट किसके इक्वल बनते हैं? टोटल डेट है non current liability plus current liability. Current liability given है क्वेश्चन में और टोटल डेट गिवन है, तो नॉन करंट लाइबिलिटी तो आ गई, यानी कि ये चीज तो पता चल गई। अब हमें चाहिए इक्विटी। इक्विटी यहां कहीं दे नहीं रखी देखो, लेकिन बैलेंस शीट से निकल गई इक्विटी। कैसे निकल गई देखो, टोटल डेट का मतलब है ये दोनों चीजें पता है आपको, लेकिन ना तो आपको शेयर होल्डर फंड पता ना टोटल लाइबिलिटी पता, लेकिन टोटल लाइबिलिटी भी आ गई। Total Assets दे रखी है, इसको इन बैलेंस शीट के टोटल को क्या बोलते हैं? Total Assets. और इधर की साइड जो आएगा वो भी तो टोटल लाइबिलिटी के इक्वल ही आएगा, तो यानी कि ये भी पता चल गई और ये दोनों भी, तो शेयर होल्डर फंड भी पता चल गया, यानी कि इक्विटी भी पता चल गई। अब क्वेश्चन करते हैं शुरू। सबसे पहले तो टोटल डेट का फार्मूला लगा लो, यानी कि नॉन करंट लाइबिलिटी निकाल लो। नॉन करंट लाइबिलिटी कैसे आ गई ये रही भाई, यदि मैं टोटल डेट में से करंट लाइबिलिटी माइनस कर दूं तो नॉन करंट लाइबिलिटी आ गई। ये तो लिखवाया आपको अभी भाई, आपको ये भी गिवन है और करंट लाइबिलिटी भी, करंट लाइबिलिटी माइनस कर दो टोटल में से तो नॉन करंट लाइबिलिटी आ गई। लिख, लिख लो टोटल डेट माइनस कर दो इसमें से करंट लाइबिलिटी कितनी दे रखी है नोट करो। टोटल आपको ये रही नॉन करंट लाइबिलिटी पता नहीं है, टोटल डेट पता है, ये दे रखे वन लाख एट्टी, लिख लो वन लाख एट्टी। और करंट लाइबिलिटी भी आपको पता है ये रही कितनी दे रखी है ट्वेंटी थाउजेंड, पुट कर दो। क्या चीज आ गई आपकी ये one lakh sixty thousand non current liability आ गई, यानी कि डेट आ गया, जो चीज की हमें जरूरत थी। ये तो मेरी नॉन करंट लाइबिलिटी आ गई। अब हमें क्या चीज चाहिए? इक्विटी चाहिए, ये चीज चाहिए। और इक्विटी अभी बताया आपको, हमें Total Assets पता है। Total Assets का मतलब ये बैलेंस शीट का टोटल पता है, तो लाइबिलिटी भी तो इसी के इक्वल रहेगी। अच्छा, जब आपको ये पता चल गई और ये दोनों दे रखे हैं इन्हीं को तो टोटल डेट बोलते हैं। देखो ये लिखा हुआ टोटल डेट किसके इक्वल है, non current liability plus current liability, तो टोटल, तो शेयर होल्डर फंड भी आ गया। फार्मूला बना दो शेयर होल्डर फंड का। शेयर होल्डर फंड कैसे निकलता है देखो ये रहा, इसी को इक्विटी बोलते हैं, याद रख लेना। यानी कि Total Assets, मैं ये लिख सकता हूं ना Total Assets, Total Assets किसके बराबर है नोट कर लो, यहीं पर लिख लो टोटल लाइबिलिटी, क्योंकि दोनों एक ही तो बराबर आएंगी भाई, जितनी ये होगी उतनी ये रहेगी, तो टोटल लाइबिलिटी। और इसमें से क्या चीज माइनस कर दो, अब टोटल डेट माइनस कर दो टोटल लाइबिलिटी में से। भाई टोटल लाइबिलिटी पता है, इन दोनों को माइनस करो तो ये चीज आ गई। लिख लो total debt, total debt question में दे रखे हैं ये रे। चलो जी पुट कर दो अब इसको, पुट करते हो तो ये रहा Total Assets आपको दे रखी है टू लाख सिक्सटी थाउजेंड लिख दो, और टोटल डेट आपको वन लाख एट्टी थाउजेंड दे रखे हैं लिख दो। कितना बन गया, माइनस करते हो तो एट्टी थाउजेंड आ गया। क्लियर हो गया, ये चीज पता चल गई आपको। ये क्या आ गई आपकी इक्विटी आ गई, यानी कि शेयर होल्डर फंड आ गया। बहुत ध्यान से समझ लो, भाई non current liability, total debt दे रखे हैं ये रे, Current लाइबिलिटी दे रखी है, टोटल डेट ये बताया किसके इक्वल है, नॉन Current और Current दोनों को मिलाएं तो टोटल डेट। टोटल डेट दे रखे हैं, Current लाइबिलिटी हटाओ तो नॉन Current लाइबिलिटी आ गई, उसी को डेट बोलते हैं। इक्विटी क्या चीज है, share holder fund. Share holder fund ये है, दोनों पता है, नीचे का भी नहीं पता हमें तो निकल गया, क्योंकि हमें Total Assets पता थी, तो Total Assets किसके इक्वल होगी हमेशा टोटल लाइबिलिटी के, क्योंकि बैलेंस शीट की दोनों साइडें सेम आएंगी। तो अब ये भी पता चल गया और ये दोनों दे ही रखे थे, तो इसको फार्मूले में लगा दो, ये निकल गया। अब इसको ऊपर पुट कर दो, कितना निकला है ये तो वन लाख सिक्सटी थाउजेंड ये दे रखा है, ये रहा, ये जो अभी आपको नॉन Current लाइबिलिटी यानी कि डेट आई, अपॉन में करो एट्टी थाउजेंड, कितना आ गया टू इज टू वन, यही तो आंसर था इसका। क्लियर हो गया। एक और क्वेश्चन करते हैं थर्टी नाइन, मैं रीड करता हूं, आप देखिए लिखा है calculate debt to equity ratio, हमें debt equity ratio find out करना है। इक्विटी शेयर कैपिटल दे रखी है फाइव लाख रुपी, जनरल रिजर्व दे रखा है नाइन्टी थाउजेंड, एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट दे रखा है फिफ्टी थाउजेंड, टेन परसेंट डिवेंचर है वन लाख थर्टी थाउजेंड और Current लाइबिलिटी वन लाख। देखो ये, ये आइटम तो आपको गिवन है, ये भी इक्विटी शेयर कैपिटल है, जनरल रिजर्व है, एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट और ये दे रखे। देखो Current लाइबिलिटी तो ये दी, हमें क्या चीज चाहिए डेट इक्विटी के लिए, डेट। डेट किसको बोलते हैं, नॉन Current लाइबिलिटी को। नॉन Current लाइबिलिटी दे रखी है क्वेश्चन में कितनी, ये रही डिवेंचर, तो हमारी नॉन Current लाइबिलिटी तो आ गई। एक तो ये पुट कर दो यहाँ पर नॉन Current लाइबिलिटी यानी कि आपके डेट तो आ गई। डेट कितने दे रखे हैं आपको वन लाख थर्टी थाउजेंड, ये लिख लो आप। डेट किसको बोलते हैं, जो नॉन Current लाइबिलिटी, ब्रैकेट में मैं लिख भी देता हूं नॉन Current लाइबिलिटी, क्लियर है, ये लिखा हुआ हमने। ये तो नॉन Current लाइबिलिटी आ गई यानी कि आपका डेट आ गया। अब फाइंड आउट करते हैं इक्विटी। इक्विटी मतलब शेयर होल्डर फंड, और शेयर होल्डर फंड कैसे बनता है वो भी सुन लो। दोनों कैपिटल आपकी यानी कि equity share capital, preference share capital, साथ में जितने भी एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है, एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट कौन से होते हैं सुन लो, जैसे जनरल रिजर्व हो, कोई भी कैपिटल रिजर्व दे रखा हो, कोई कॉन्टीजेंसी रिजर्व हो, कोई पी एंड एल अकाउंट दे रखा हो, क्रेडिट बैलेंस, वो सारे किस में आएंगे, इक्विटी के अंदर। अब इस क्वेश्चन में आपको एक तो इक्विटी शेयर कैपिटल है, एक जनरल रिजर्व है, ये भी एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट है, और ये एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट खुद ही दे दिया, तीनों को ऐड कर दो तो क्या बन गया हमारा इक्विटी। लिखो यहां पर इक्विटी किसके बराबर होगा, इक्विटी मतलब शेयर होल्डर फंड, यानी कि एक तो शेयर कैपिटल और प्लस कर दो इसके अंदर जनरल रिजर्व जो दे रखा है और साथ में एक्यूमुलेटेड प्रॉफिट आपको दे रखा है कितना, ये रहा। ये जो जो चीजें गिवन है पुट करते जाओ, वो इक्विटी आ गई। इक्विटी मतलब शेयर होल्डर फंड, याद रख लो। Equity share capital five lakh रुपी है, गिवन है क्वेश्चन में, लिख दो five lakh, plus general reserve ninety thousand है, पुट कर दो और प्लस करो उसके बाद फिफ्टी थाउजेंड, टोटल करते हो तो सिक्स लाख फोर्टी थाउजेंड आपकी शेयर होल्डर फंड आ गई, यानी कि इक्विटी आ गई। हमें दो ही चीजों की तो रिक्वायरमेंट थी, डेट पता चल गया, इक्विटी। अब फार्मूले में पुट कर दो, यानी कि ऊपर तो आ गया आपका न्यूमिनेटर में तो वन लाख थर्टी, डेट तो वन थर्टी आया, ये रहा। डिवाइड करो इसको सिक्स लाख फोर्टी थाउजेंड से, लास्ट याद रख लो, हमेशा लास्ट वाले को वन बनाना है। वन बनाने का तरीका क्या है, सेम डिजिट से डिवाइड कर दो तो वन हो गया, ऊपर भी उससे डिवाइड कर दो तो करोगे करोगे तो point two zero three is to one आ जाएगा। ये इसका आंसर है। क्लियर हो गया? काफी आसान था ये वाला रेशियो, बहुत आसान है। इसका फार्मूला लर्न करना भी बहुत आसान है। DEBT EQUITY RATIO पहले नंबर पे जो है पहले लिखो, इक्विटी डिनोमिनेटर में रख दो। डेट किसको बोलते हैं, लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स को, ये लिख दिया, नॉन Current Liability यानी कि। और उसके बाद इक्विटी किसको बोलते हैं, शेयर होल्डर फंड, जो ये लिखा था शेयर होल्डर फंड। क्लियर है? तो आज हमारा अभी है थर्टी नाइन तक कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्लास में आगे कंटिन्यू करते हैं, आप यहाँ तक प्रैक्टिस कीजिए। कोई भी डाउट लगता है you will ask in comment section. आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है प्लीज इसको लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video. Next class में जल्दी मिलते हैं।